हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका नित्यास किचन में। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू parwal ki bhujia, जो कि बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है और गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। और चलिए देखें इसे कैसे बनाया जाता है। तो इसके लिए मैंने लिए हैं आठ से दस परवल, जिसको कि मैंने धो के अच्छे से छील लिया है और छीलने के बाद मैंने इसको टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो इसको लंबे लंबे भी काट सकते हैं। इसके बाद मैंने लिए हैं दो से तीन आलू हम लेंगे मीडियम आकार के और इसको भी हम काट लेंगे चौकोर टुकड़ों में। आप चाहें तो काटने का आकार आप अपने अनुसार रख सकते हैं। इसके बाद मैंने एक टमाटर, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा चॉप किया हुआ अदरक और लहसुन लिया है। टमाटर को भी मैंने चॉप कर लिया है और हरी मिर्च को मैंने मोटा मोटा काट लिया है। अब हम पैन में तेल डालेंगे। मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाला है इसमें, क्योंकि हम भुजिया बनाने वाले हैं इसलिए इसमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा हम डालेंगे। और जैसे ही जो हमारा तेल है वो गर्म हो जाए तो उसके बाद हम इसके अंदर आधा चम्मच के लगभग जीरा डाल देंगे। और जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो जीरा भुनने के बाद हम इसके अंदर जो हमने दो से तीन हरी मिर्च ली थी काट के, वो इसके अंदर हम डाल देंगे। और अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से जाके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आइए। तो देखिए जो मेरी हरी मिर्च है वो भुन गई हैं। इसके बाद हम इसमें अब लहसुन और अदरक, जिसको कि मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, मैंने दो से तीन लहसुन की कलियाँ ली हैं और एक इंच लगभग अदरक का टुकड़ा लिया है और उसको मैंने चॉप कर लिया है। तो उसे मैंने चॉप करके इसमें डाल दिया है और इसे हम आधे मिनट के लिए चलाएंगे और अच्छे से भून लेंगे। तो जैसे ही हमारा अदरक और लहसुन भुन जाता है, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारे चॉप किए हुए टमाटर। तो मैंने एक मीडियम टमाटर का यूज़ किया है, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैंने इसके अंदर टमाटर भी डाल दिया है और अब इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। आप अपने दोस्तों को भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स को, फैमिली को, ग्रुप में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये रेसिपी पहुंच सके। और आप मुझसे और क्या देखना चाहते हैं मुझे कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद मैंने इसमें आधा चम्मच नमक डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे आधा चम्मच के लगभग ही लाल मिर्च पाउडर। अगर आपकी घर की पिसी हुई मिर्च है तो वो तीखी होती है, आप चाहें तो उसका थोड़ा कम इस्तेमाल भी कर सकती हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर और सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जैसे ही जो हमारा मसाला है वो भुन जाएगा और हमारे टमाटर भी हल्के से गल जाएंगे, उसके बाद हम इसमें अपने जो हमारे कटे हुए आलू और परवल थे वो इसके अंदर हम डाल देंगे। और ये यकीन मानिए ये जो रेसिपी है ये बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है और ये बहुत सिंपल मैंने बनाई है, लेकिन इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा, ट्राई करके, बहुत tasty लगती है और बच्चे भी इसको बड़े मज़े से खाते हैं।
तो चलिए, अब जो हमारा मसाला है वो अच्छे से भुन गया है। तो जो मैंने आलू हैं काट के और धो के रखे थे वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और जो मैंने परवल काट के रखे थे वो भी अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी। और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो आलू परवल है वो मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके अंदर हम बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये हमें क्रिस्पी और सूखी बनानी है बिल्कुल, तो इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। और आलू परवल को मसाले में मिक्स करके हम इसको लगभग 15 से 20 मिनट के लिए ढक के पकाएंगे ताकि जो हमारी सब्ज़ी है वो गल जाए और वो अपने आप क्रिस्पी हो जाएगी। तो देखिए, कम से कम इसको मैंने 15 से 20 मिनट अब हो गए हैं। अब देखते हैं जो हमारी सब्ज़ी है वो कैसी बनी है। तो देखिए, जो हमारी सब्ज़ी है वो गल गई है और कलर भी बहुत सुंदर आया है और खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है इसकी। आप चाहें तो इसके अंदर कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने प्याज नहीं डाला है क्योंकि मुझे ये ऐसे ही पसंद है। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच के लगभग, और एक आधा चम्मच के लगभग हम इसके अंदर अमचूर पाउडर डाल देंगे। तो गरम मसाला और अमचूर पाउडर डालने से इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो ये हमारी सब्ज़ी है ये बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए और ये बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है। आप इसे पूड़ी, पराठे किसी भी चीज़ के साथ बहुत ही मज़े से खा सकते हैं। इसी तरह की और tasty recipe देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा और, और tasty सब्जियां ला सकूं। तो और अगर आपको कुछ और देखना हो या कोई नई रेसिपी जो कि आप सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।